Hello everyone, welcome back to my channel foodie Varsha. और आज मैंने बनाया है खरबूजे का शेक। और ये खरबूजा तो आप लोग बहुत खाते ही होंगे, बट मैंने शेक ट्राई किया था और ट्रस्ट में ये बहुत अच्छा बना था। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करना, मतलब ज़रूर ट्राई करना। और सबसे पहले मैंने खरबूजा लिया और उसके ऊपर से थोड़ा सा उसको मैंने कट किया और जो अंदर के जितने भी सीड्स हैं ना उसको अलग कर लो। तो ये सीड्स अच्छे से निकाल लो, किसी भी नाइफ़ की हेल्प से आराम से निकल जाएंगे। और उसको निकाल के अलग कर लो। तो सीड्स निकालने के बाद ना इसका जो पल्प है वो अलग से साइड कर लेना है, क्योंकि पल्प से ही तो हमें शेक बनाना है। तो ये सीड्स जो हैं ये अच्छे से निकल गए हैं, कोई एक आधा बचा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इसका पल्प निकालना है, कोई भी एक स्पून ले लो, उससे इसका पल्प अच्छे से निकल जाएगा। क्योंकि हमें शेक इसी में सर्व करना है तो फिर इसलिए इसका पल्प ऐसे निकाला है। अगर आपको ग्लास में सर्व करना है तो फिर आप ये जो छिलका अलग से निकाल के और पीसीज में इसको अच्छे से चॉप करके तब भी आप इसको वो कर सकते हो। लेकिन मुझे इसी में सर्व करना था क्योंकि इसमें थोड़ा अच्छा लगेगा ना देने में भी, तो जैसे बाहर मार्केट में मिलता है तो वैसे ही मैंने इसको ट्राई किया था और ये बहुत अच्छा बना था। तो इसका पल्प जो है मैंने अच्छे से निकाल लिया है। अब इसके बाद कोई भी एक जार ले लो और जार में हमें जो ये पल्प है ये डालना है। पल्प के बाद जो शुगर है, मैंने इसमें दो चम्मच शुगर ली थी। अगर आप शुगर कम खाते हो तो फिर आप थोड़ा कम कर सकते हो। थोड़ी सी Ice Cubes डाल लेना। और मैंने इसमें मिल्क डाला है और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लो। तो जो शेक है वो तैयार हो चुका है, बस इसको अच्छे से गार्निश करना है। तो सबसे पहले इसमें शेक डाल लो। शेक डालने के बाद अपने जो Dry fruits हैं या फिर आपके पास कोई स्प्रिंकल्स हैं या फिर सिल्वर बॉल्स हैं या मतलब कुछ भी आप जो इसमें Dry fruits वगैरह के साथ इसको गार्निश करना चाहते हो तो आप कर सकते हो और आप इसको सर्व कर सकते हो। तो मेरी खरबूजे शेक की रेसिपी तो तैयार हो गई है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और आप बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना।